रिश्ते हैं तो तनाव भी होगा और प्यार है तो टकराव भी होगा। एक छोटी सी शायरी लिखी है, कहो तो आपको सुनाऊं। karwa chauth के पर्व पे बड़ी काम आएगी। प्यार बताया नहीं जाता, जताया जाता है। प्यार बताया नहीं जाता, जताया जाता है। प्यार सुनाया नहीं जाता, दिखाया जाता है। रिश्ता कोई भी हो, प्यार तो प्यार है। रिश्ता कोई भी हो, प्यार तो प्यार है, बस उसे आखिरी सांस तक निभाया जाता है। जय शनिदेव, जय श्री कृष्णा। मेरे प्यारे बच्चों, karwa chauth पर्व की आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। पूजा का जो मुहूर्त है वो पाँच बज के छत्तीस मिनट से छह बज के चौवन मिनट तक रहेगा। जो चंद्रमा के उदय होने का समय बताया जा रहा है वो सवा आठ बजे है, लेकिन आपको पता ही है karwa chauth वाले दिन सब कुछ आ जाएगा लेकिन चांद नहीं आएगा। अगर आपके रिश्तों में मनमुटाव चल रहा है, टकराव चल रहा है, प्रेम की कमी हो गई है, तो आज ये राशिफल आपके लिए है। इस बार का जो karwa chauth है, क्या आप दोनों के रिश्तों में और मिठास लाएगा? क्या आपकी दूरी कम होगी? क्या प्रेम बढ़ेगा? इसी विषय में ये राशिफल है। चंद्र कुंडली पर आधारित है और मुझे पूरा विश्वास है कि जो भी भगवान मुझे संकेत दे रहे हैं, आभास दे रहे हैं, वो मैसेज आप में से किसी के लिए बहुत ज़रूरी है। कोई ना कोई मैसेज आपके लिए ज़रूर होगा, इसलिए अंत तक वीडियो में बने रहें। अगर पर्सनली परेशानी कोई आ रही है, कोई भी मैरिड लाइफ को लेकर के, रिलेशनशिप को लेकर कोई भी प्रॉब्लम है, तो चिंता मत करिए, आपकी guru maa आपके लिए अवेलेबल है। आप किसी भी थर्सडे को, हर थर्सडे हम लोग दरबार लगाते हैं, सिद्ध दरबार है, फ्री सेवा करते हैं, निशुल्क है, हंड्रेड परसेंट निशुल्क। उसमें जन्म कुंडली देखते हैं और उपाय भी निशुल्क करते हैं। उसमें आइए और चिंता मत करो, जो भी आता है सबसे मिलती हूँ और सबके लिए उपाय करती हूँ, जन्म कुंडली देखती हूँ। आप आइए और वहाँ मुझसे परामर्श ले सकते हैं। दिल्ली में ये दरबार लगाया जाता है। एड्रेस के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। केवल एक नारियल लेकर के, जिसे आप सवा मीटर लाल कपड़े में बांध करके लाएंगे, वो मेरे पास ले आओ। अब तक मेरे पास जो भी शक्ति है, जो भी सिद्धि मैंने अर्जित की है अपनी दस वर्षों की साधना से, वो मैं सब कुछ आप पे लुटाने को तैयार हूँ। कन्या राशि वालों, karwa chauth के समय में मुझे कुछ चीजें अच्छी नहीं दिखाई दे रही, खासकर आपके मन को लेकर के। आपका मन अच्छा नहीं है, किसी न किसी बात से पास्ट में आप बहुत ज्यादा हर्ट हुए हैं, जिसकी वजह से आप अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है बहुत से लोग ऐसे जिनका मनाने का ही मन नहीं कर रहा है कि ऐसे तीज त्योहार हम मनाएं, लेकिन फिर भी आप दूसरों की खुशी के लिए ऐसा करेंगे, वरना आप बिल्कुल ही डिस्ट्रैक्टेड लग रहे हैं, आपका बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है।
किसी भी चीज़ का, किसी भी प्रकार के त्योहार को मनाने का। बहुत से लोग जो है परेशान दिख रहे हैं, उदास दिख रहे हैं, लड़ाई झगड़े घर में ज़्यादा हो रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा मतलब इन लॉज की तरफ से प्रॉब्लम, मतलब बहुत ज़्यादा खींचातानी महसूस हो रही है आपके लाइफ में और वो सारी चीज़ें आपके मन को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रही हैं। तो एक ये चीज़ दिखाई दे रही है, बट मेरा कहना है कि आप हर चीज़ के लिए पॉजिटिव रहिए, ट्राई करते रहिए, चाहे सामने वाले ने आपको हर्ट किया है लेकिन फिर भी अगर आप प्रयास करेंगे तो आप अपने रिश्तों में सुधार कर सकते हैं। ये दिन एक ऐसा है, कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि कुछ लोगों के जीवन में सुधार ज़रूर लेके आएगा। आपके जो भी स्पाउस है, मन ही मन वो बता तो नहीं रहे, लेकिन मन ही मन उनके अंदर भी है कि वो आपसे वापस से एक हो जाएं, आपसे अच्छा तालमेल बनाएं, अच्छा प्रेम आपसे करें, लेकिन वो कह नहीं पा रहे हैं। लेकिन हाँ, उनकी प्रार्थनाओं में लगातार यही चीज़ दिखाई दे रही है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है आपके जो पार्टनर है वो बिल्कुल भी आप पे ध्यान नहीं दे रहे, लेकिन वो भी आने वाले समय में आप पे ध्यान देंगे। तो मुझे लगता है कि उदासी से निकल के थोड़ा पॉजिटिव आपको होना पड़ेगा।
जय गुरु माता जी की। हम गुरु माता की शरण में आए जब से बहुत खुश है, जब से बहुत ठीक है हम। जो भी हमारे काम है वो सब पूर्ण हो रहे हैं और जो भी रुके हुए हैं और हो जाएंगे हमारे काम। बहुत अच्छी बात है। माँ गुरु माता जी की शरण में आप सब आओ और गुरु माता जी के आशीर्वाद लो, सारे काम सिद्ध करो अपने जो भी है। बहुत अच्छी गुरु माता जी है मेरी, इनकी शरण में हम सब ऐसे आते रहे। जय गुरु माता जी की, जय गुरु माता जी।
अगर आपके ग्रह काफ़ी समय से परेशान चल रहे, ग्रह नक्षत्र आपको बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो हर वर्ष के भांति हम नव वर्ष का यज्ञ आयोजित करते हैं ताकि आप अपने नाम से, अपने घर वालों के नाम से उस दिन आहुति प्रदान कर सकें, नवग्रह देवताओं को प्रसन्न करने के लिए, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, और साथ में कोई भी अगर दिक्कत आ रही है तो उस सभी को दूर करने के लिए नवग्रह कथा का भी आयोजन उस दिन किया जाएगा। ये भी पूर्णतः निःशुल्क होता है, आप किसी प्रकार का उसमें कोई फीस नहीं है। अगर अपनी श्रद्धा से आप योगदान देना चाहते हैं, अपनी आहुति के लिए आपको समर्पित करना चाहते हैं, तो वो आपकी श्रद्धा है। भंडारा भी होगा उस दिन और साथ में नवग्रह की कथा भी होगी। कहते हैं जो भी मनुष्य नवग्रह की कथा सुनता है उसके जीवन में नवग्रह देवताओं की कृपा बरसने लगती है। उसके पूरे परिवार, उसके कुल के जो भी दोष होते हैं वो सभी नष्ट हो जाते हैं। तो 31 दिसंबर 2023 को आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अवश्य ही आइए और इस यज्ञ को सफल बनाइए। आप सभी को फिर से इन सभी पर्वों की जो आ रहे हैं एक के बाद एक, इन सभी की बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। आप सभी को आशीर्वाद देती हूँ। जय शनिदेव, जय श्री कृष्ण।